दोस्तों, भारत में वे विदेशी कंपनियां फिर से वापस आना चाहती हैं जो कुछ टाइम पहले भारत की मार्केट को भला बुरा कहकर वापस चली गई थीं। और ऐसी केवल एक पार्टिकुलर कंपनी नहीं है जो भारत में वापस आना चाहती है, बल्कि इसमें अलग-अलग देश की कंपनियां शामिल हैं जो अपनी यूनिट बेस दोबारा से भारत में स्थापित करना चाहती है। जहां एक महीना पहले यूनाइटेड स्टेट बेस्ड अमेरिकी कंपनी फोर्ड ने अपनी यूनिट बेस को फिर से भारत में सेटअप करने का फैसला लिया, वहीं अब Wistron, जो कि ताइवानी लैपटॉप मैन्युफैक्चरर्स कंपनी है, वह फिर से अपनी यूनिट बेस को भारत में लगाना चाहती है। पूरी अपडेट क्या है इस वीडियो में समझते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले इन कंपनियों को दोबारा से इंडियन मार्केट की वैल्यू का एहसास हो रहा है, उसके लिए वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। देखिए, आज की मेन खबर यह है कि Wistron, जो कि ताइवानी बेस्ट लैपटॉप मैन्युफैक्चरर्स कंपनी है, उन्होंने फिर से भारत में वापस अपनी यूनिट को सेटअप करने का फैसला ले लिया है, जिसमें Wistron ने कर्नाटक की गवर्नमेंट के साथ MoU एग्रीमेंट साइन कर लिया है, जिसमें Wistron 15,000 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट करके अपनी नई यूनिट को बैठाने का फैसला लिया है। अगर आपको नहीं मालूम तो बता दें कि Wistron कंपनी ने पिछले साल यानी कि 2023 के जून महीने में भारत से बोरिया बिस्तारा बांधकर जाने का फैसला ले लिया था और ताइवानी कंपनी Wistron ने इसका कारण यह बताया कि भारत में अपने प्रोडक्शन को और भी ज्यादा बढ़ाने के लायक इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, जहां पर Wistron की दो प्रोडक्शन यूनिट मौजूद थी, जिसमें इस कंपनी के द्वारा notebook, laptops, desktop, computer, TV, LCD और कुछ मेडिकल डिवाइसेस प्रोड्यूस करने के साथ-साथ कुछ अन्य इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस भी प्रोड्यूस होती थी। और इस समय देखा जाए तो Wistron की दुनिया भर में लगभग 12 मैन्युफैक्चरिंग बेस के साथ-साथ 10 रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर मौजूद है, जिसमें 80,000 से भी ज्यादा एम्प्लॉय काम करते हैं। लेकिन इस कंपनी को 15 साल भारत में लैपटॉप और कंप्यूटर जैसी इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट को प्रोड्यूस करने के बावजूद भी इंडियन मार्केट की वैल्यू नहीं पता चल पाई, जिसके कारण पिछले साल 2023 में जून के महीने में Wistron ने अपनी इंडियन बेस को छोड़कर जाने या बोले तो बेचकर जाने का फैसला लिया। और इस कंपनी ने कारण यह बताया कि भारत में प्रोडक्शन यूनिट को और भी ज्यादा बढ़ाने लायक इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं है। लेकिन किसी विदेशी कंपनी द्वारा इंडियन मार्केट को भला बुरा कहना टाटा ग्रुप सहन नहीं कर सका। इसीलिए टाटा ग्रुप ने इस बात को अपनी ईगो पर ले लिया और उसके बाद हुआ वही जो होना चाहिए था।
यानी कि टाटा ग्रुप ने Wistron की इंडियन यूनिट बेस का 100% शेयर एक्वायर कर लिया, यानी कि टाटा ग्रुप ने Wistron की भारतीय यूनिट को खरीद लिया। टाटा ग्रुप और Wistron की भारतीय यूनिट के बीच इसकी टोटल डील 750 मिलियन डॉलर की फाइनल हुई थी, जिसमें से टाटा ग्रुप ने 125 मिलियन डॉलर देकर Wistron की इंडियन बेस्ट यूनिट को एक्वायर कर लिया, जबकि बाकी 575 मिलियन डॉलर को लोन में पेमेंट करने की डील को फाइनल किया गया। टाटा ग्रुप और Wistron के बीच की डील पिछले साल 2023 में अक्टूबर के महीने में फाइनल की गई, जिसे बीते तीन महीने भी ठीक से नहीं हुई। लेकिन यह कंपनी फिर से भारत में अपना बोरिया बिस्तारा लेकर वापस आने का फैसला ले चुकी है। हाल ही में यह खबर निकलकर आती है कि यह कंपनी Bengaluru सरकार के साथ मिलकर दोबारा से अपनी प्रोडक्शन यूनिट को सेटअप करना चाहती है, जिसके लिए ऑलरेडी 1500 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करने का बात पक्का किया जा चुका है, जहां पर यह कंपनी Bengaluru में 32 एकड़ की जमीन पर अपनी प्रोडक्शन यूनिट को तैयार कर रही है। और कमाल की बात यह है कि Bengaluru में सेटअप की जाने वाली यह कोई छोटी मोटी यूनिट नहीं है, बल्कि इसमें लगभग 3000 एम्प्लॉइज काम करने वाले हैं। यानी कि ध्यान दें तो जो कंपनी लगभग तीन महीने पहले अपनी पुरानी प्रोडक्शन यूनिट को भारत में बेचकर चली गई थी, वह कंपनी फिर से यू टर्न मारती हुई दिख रही है। और ऐसा इसलिए क्योंकि इंडियन मार्केट और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का एनवायरनमेंट इस कंपनी को पता चल चुका है। और इस बार यह कंपनी पूरी तैयारी के साथ भारत में वापसी कर रही है, जिसमें Wistron द्वारा शुरुआती दौर में लैपटॉप मैन्युफैक्चरर्स किए जाने हैं। इसके बाद धीरे धीरे यह नोटबुक, डेस्कटॉप, कंप्यूटर और एप्पल के स्मार्टफोन को मैन्युफैक्चर करने का विचार बनाया है। Wistron प्लांट Bengaluru में लैपटॉप बनाने वाली अपनी तरह की पहली यूनिट बनने जा रही है। ऑटोमेटेड सर्विस के साथ इंडस्ट्री को चार भाग में डिवाइड किया जाएगा, जहां ताइवानी बेस्ट यह कंपनी सभी ब्रांडों के लिए लैपटॉप बनाएगी, जहां पर टोटल मैन्युफैक्चर होने वाले लैपटॉप का 50% दूसरे देशों के ग्लोबल मार्केट में एक्सपोर्ट कर दिया जाएगा। फिलहाल पिछले साल के डेटा को देखा जाए तो भारत में हर साल 75% से ज्यादा लैपटॉप दूसरे देशों से मंगवाया जाता है, जिसमें पिछले साल 2023 में 5.3 बिलियन डॉलर्स के लैपटॉप दूसरे देशों से इंपोर्ट किया गया है। यानी कि भारत में लैपटॉप का प्रोडक्शन बहुत ही कम होता है, जिसके लिए दूसरे देशों से भी लैपटॉप का इंपोर्ट करना पड़ता है।
जहां पर लगभग चार बिलियन डॉलर के लैपटॉप्स अकेले चीन द्वारा भारत में इंपोर्ट किया गया है। लेकिन चीन द्वारा भारत में इंपोर्ट किए गए लैपटॉप की क्वालिटी काफी ज्यादा कम होती है, जिससे भारत का फॉरेन रेवेन्यू लैपटॉप्स को इंपोर्ट करने के लिए भारी मात्रा में खर्च हो जाता है और इसीलिए नवंबर के महीने में चीन से लैपटॉप इंपोर्ट पर भारत में बैन लगा दिया जाता है, जिससे भारत में लोग क्वालिटी के लैपटॉप एक्सपोर्ट ना करें, जिससे भारत में दूसरी कंट्रीज भी अच्छी क्वालिटी के लैपटॉप को एक्सपोर्ट कर पाए। लेकिन अब फाइनली देखा जाए तो Wistron दोबारा से अपनी प्रोडक्शन यूनिट को भारत में सेटअप करने जा रही है, जिससे भारी भरकम मात्रा में लैपटॉप्स और इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट प्रोड्यूस किया जा सकेंगे। और कमाल की बात यह है कि Wistron की ताइवानी बेस्ट इन यूनिट में इंडियन इक्विपमेंट का प्रयोग करके लैपटॉप्स और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को मैन्युफैक्चर किया जाएगा, जिससे मेक इन इंडिया और भी ज्यादा स्ट्रांग होगा और मेक इन इंडिया दोबारा से विश्व बाजार में अपनी पहचान बना पाएगी। बाकी अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं और भारत के द्वारा किए गए इस पहल को एक लाइक जरूर करें। जय भारत।